हेलो बच्चों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर वन। तो चलिए बेटे देखिए क्या है हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन है what is the sum of any two odd numbers and even numbers. वो आपको पूछ रहे हैं कि जब हम टू ऑड नंबर को ऐड करेंगे तो क्या होगा आंसर में, वो इवन नंबर आएगा या फिर ऑड नंबर आएगा, वो ऐसे पूछना चाह रहा है। ऐसे ही अगर हम टू इवन नंबर्स को प्लस करते हैं तो हमारे पास आंसर में ऑड नंबर मिलेगा या फिर इवन नंबर मिलेगा। तो चलिए बेटा फाइंड आउट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे ऑड नंबर वाला केस। तो चलिए कोई भी टू ऑड नंबर्स हम लेते हैं। ऑड नंबर्स क्या होते हैं बेटे? ऑड नंबर वो नंबर होते हैं जो टू से डिवाइड नहीं होते हैं, ठीक है। जैसे कि नंबर थ्री है, ये टू से डिवाइड नहीं होता है, और नंबर फाइव ये भी टू से डिवाइड नहीं होता है, फोर जो है वो टू से डिवाइड हो जाता है। तो ये हमारे पास टू ऑड नंबर हैं। चलिए इनको प्लस करें तो आंसर आ गया एट। तो ये आ गया हमारे पास एक इवन नंबर। ये थे ऑड नंबर, ओ ओ मैंने ऑड नंबर के लिए लिखा है। चलिए एक और नंबर ले लेते हैं, कोई बड़ा नंबर लेते हैं, जैसे कि ट्वेंटी थ्री है, ये भी एक ऑड नंबर है। ऐसे ही ट्वेंटी फाइव है, ये भी एक ऑड नंबर है। तो जब हम इनको प्लस करेंगे तो हमारे पास आंसर आ गया फोर्टी एट। तो ये भी एक इवन नंबर है। मीन्स जब हम टू ऑड नंबर को ऐड करते हैं तो क्या होता है, आंसर आता है हमारे पास इवन। तो आंसर क्या आएगा, इवन नंबर आएगा। क्लियर। नेक्स्ट है बेटा जी इवन नंबर्स। जब हम टू इवन नंबर्स को ऐड करेंगे तो देखें क्या मिलता है हमें। टू इवन नंबर ले लेते हैं। इवन नंबर जो टू से डिविजिबल है, मीन्स जो टू से डिवाइड हो जाते हैं। जैसे कि नंबर टू है और नंबर फोर है, ये दोनों ही टू से डिवाइड हो सकते हैं। तो इनको जब प्लस किया तो आंसर में आ गया सिक्स। तो सिक्स क्या है, एक इवन नंबर है, ये भी इवन है, ये भी इवन है। चलिए नेक्स्ट केस देख लेते हैं। कोई बड़ा नंबर ले लो, जैसे ट्वेल्व है या फिर हम एटीन ले लेते हैं, ये दोनों ही क्या है, इवन नंबर है। क्लियर। तो जब हम इनको प्लस करेंगे तो देखिए कितना आया, एट में टू ऐड किया टेन, एक कैरी चला गया तो आंसर आ गया थर्टी। तो थर्टी क्या है, एक इवन नंबर है। मीन्स जब हम टू इवन नंबर को भी ऐड करते हैं तो आंसर में हमें इवन नंबर ही मिलता है। तो ये था आपका बेटे आंसर नंबर वन।